Hello everyone, apex classes edutech में आपका स्वागत है। मैं हूं Abhishek Rathore. Next next question है कि दो शंकुओं के आधार का व्यास समान है। ओके, मतलब दो शंकुओं के आधार का अगर व्यास समान है तो त्रिज्या भी बराबर होगी। ओके, उनकी तिरछी ऊंचाई का अनुपात फाइव रेशियो फोर है। यदि छोटे शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल 400 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो बड़े शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो देखो सबसे पहले हम ये लिखते हैं, क्या दे रखा है, बड़े शंकु की त्रिज्या बराबर छोटे शंकु की, यहां पे लिखते व्यास। अगर व्यास बराबर है तो क्या होगा, त्रिज्या भी बराबर होगी। मान लेते आर के बराबर है, ठीक है। तो तिरछी ऊंचाई का अनुपात, तो माना बड़े शंकु की तिरछी ऊंचाई कितना होगा, फाइव एक्स, माना छोटे शंकु की तिरछी ऊंचाई कितना होगा, फोर एक्स। अब हमें क्या दे रखा है, छोटे शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल दे रखा है, लेकिन बड़े शंकु का हमें निकालना है। तो ऐसे लिख सकते हैं, बड़े शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बटा छोटे शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, पाई आर तो बराबर है L one upon pi R L two. ये पाई से पाई कैंसिल, आर से आर कैंसिल, एल वन कितना है five x upon four x, ये से ये कैंसिल। अब यहां पे क्या आएगा, बड़े शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल किसके बराबर होगा, फाइव बाई फोर इंटू छोटे शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल इंटू हो जाएगा, कितना दे रखा है 400। यहां पे लिखना हमें कि छोटे शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है? 400 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमने यहाँ पे लिखा। ये 4 से ये गया 100 टाइम्स, पीछे क्या बचा? 500 सेंटीमीटर स्क्वायर। जो भी दिया गया होता है वो सबसे पहले हमें लिखना होता है। तो हमें जैसे कि बड़े शंकु का व्यास किसके बराबर था? छोटे शंकु के व्यास के बराबर। तो और, और क्या दे रखा था? छोटे शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल 400 सेंटीमीटर स्क्वायर है, ये दे रखा था। ओके, नेक्स्ट चले। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 9 मीटर ऊंचे शंकु के आकार के टेंट के आधार की परिधि 44 मीटर है, तो इसके अंदर के वायु का आयतन ज्ञात करते। जैसा कि ये कह रहा है कि माना कि एक शंकु है, ये एक टेंट है, और टेंट किसके आकार का है? शंकु के आकार का है। तो ये कह रहा है कि इसके आधार की परिधि ये कितना दे रखा है? ये पूरा 44 मीटर दे रखा है। किसके बराबर? इसके आधार की परिधि के बराबर। क्लियर? तो जो भी गिवन है वो हम लिखते हैं। शंकु के आधार की परिधि कितना है? 44 मीटर। कितना होता है? परिधि 2 पाई आर बराबर 44, और आर बराबर कितना होगा? 44 अपॉन 2 पाई, 44 2 पाई की जगह बाईस बट्टा सात, ये 22 से 2 टाइम्स गया, 2 से 2 गया, आर कितना आया? 7 मीटर। अब ये क्या कह रहा है कि इसके अंदर के वायु का आयतन ज्ञात कीजिए, मतलब शंकु का आयतन निकालना है। शंकु का आयतन एच कितना दे रखा है हमें? 9, आर कितना है? 2 पाई आर कितना दे रखा था? 44। तो 1 by three pi R square H one by three, बाईस की पाई की जगह बाईस बट्टा सात, आर स्क्वायर की जगह सेवन इंटू सेवन और एच की जगह नाइन। ये सेवन से सेवन कैंसिल, ये थ्री से नाइन थ्री टाइम्स गया, अब क्या बचा? Twenty two into seven into three, four six two metre cube. Clear?
Get it. Next, next question है कि एक शंकु के आकार के बर्तन की त्रिज्या 10 सेंटीमीटर और ऊंचाई 18 सेंटीमीटर है, तो यह पानी से पूरा भरा हुआ है। इससे 5 सेंटीमीटर त्रिज्या के बेलनाकार बर्तन में उड़ेल जाता है, तो बेलनाकार बर्तन में पानी के तल की ऊंचाई। ये कह रहा है कि अपने पास एक शंकु है, उस शंकु में जितना भी पानी था हमने क्या किया, एक बेलन के आकार के बर्तन में ट्रांसफर कर दिया, उसके अंदर डाल दिया। देखो कैसे, माना एक शंकु है जिसकी ऊंचाई h है और त्रिज्या r है, ठीक है, और माना एक बेलन h त्रिज्या और r, सॉरी r त्रिज्या और h ऊंचाई का है, ठीक है। अगर इसकी h1 मानते तो इसका h2, ये r2, ओके। ये क्या कह रहा है कि इसके अंदर जो भी पानी था, ठीक है, वो क्या किया उसने, बेलनाकार बर्तन में उड़ेल दिया, इसके अंदर का भाग इसके अंदर डाल दिया, मतलब इसका जो आयतन होगा वो इसके आयतन के बराबर होगा। तो सबसे पहले हम लिखते हैं शंकु की त्रिज्या r कितनी है, r1, ये कितना है r1, कितना है 10 सेंटीमीटर, ऊंचाई h1 कितना है 18 सेंटीमीटर, बेलन की त्रिज्या r2 कितना है 5 सेंटीमीटर, और बेलन की ऊंचाई हमें निकालनी है। क्या निकालना है, तो देखो जब भी इस टाइप के क्वेश्चन हो, ठीक है, ये क्या कह रहा है, इसके अंदर का जितना भी मटेरियल था, जो भी पानी था, ठीक है, वो इसके अंदर डाल दिया, मतलब इसके अंदर का जितना स्थान घिरा हुआ था वो अब इसके अंदर का है। तो इसका मतलब होता है कि जो भी स्थान घिरता है वो आयतन के बराबर होता है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं प्रश्न अनुसार कि शंकु का जो आयतन है वो बेलन के आयतन के बराबर होगा। किसके बराबर होगा, बेलन के आयतन के बराबर होगा। तो शंकु का आयतन कितना है, one by three pi R one square H one, ये क्या होता है पाई R two square H two ठीक है? हमें क्या निकालना है? एच टू निकालना है। तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं यहाँ पे? वन बाई थ्री ये पाई से ये पाई कैंसिल हो जाएगा दोनों साइड आर वन स्क्वायर तो क्या होगा यहाँ पे? दस इंटू दस। एच वन कितना है? अठारह। यहाँ पे क्या बचेगा? R two square five into five. H two कितना है? वो हमें निकालना है। तो अब देखो एच टू कितना होगा? ऊपर क्या था इधर? Ten into ten into eighteen, नीचे क्या था? थ्री, और ये फाइव इंटू फाइव नीचे आएगा। अब देखो ये थ्री से एटीन गया सिक्स टाइम्स, ये फाइव से गया टू टाइम्स, ये फाइव से गया टू टाइम्स, तो कितना है H two? Two into two into six, तो एच टू कितना होगा? ट्वेंटी फोर, कितना होगा? Twenty four centimetre. Okay, get it? Okay, next next question है कि एक त्रिज्या खंड की त्रिज्या 12 सेंटीमीटर है और कोण कितना है? 120 डिग्री है, तो इसकी सीधी कोरों को संपाती करके एक शंकु बनाया जाता है। ओके, तो इस शंकु का आयतन ज्ञात करो। जैसा कि अभी बताया था मैंने कि ये क्या है, एक त्रिज्या खंड है और त्रिज्या खंड थीटा कितना दे रखा है? 120 डिग्री, ठीक है। और ये क्या है, इसकी लंबाई है एल, ओके, और ये क्या दे रखा है? 12, क्लियर। अब इसको शंकु बनाते हैं तो क्या होगा, ये ये टू पाई आर के बराबर होगा एल, ये किसके बराबर होगा, ये एल तिरछी ऊंचाई किसके बराबर होगी, इस त्रिज्या के बराबर होगी। ओके, तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, सबसे पहले ये निकालना होगा त्रिज्या खंड की लंबाई क्या है, टू पाई आर थीटा बटा तीन सौ साठ। एल, एल बराबर क्या होगा, टू बाईस बटा सात इंटू बारह इंटू क्या होगा, थीटा कितना एक सौ बीस बटा तीन सौ साठ। ये देखो ये गया थ्री टाइम्स, ये गया फोर टाइम्स, क्या बचा ऊपर एक त्रिज्या खंड की त्रिज्या 12 सेंटीमीटर है, ठीक है, two into twenty two upon seven, और हमने क्या लिखा, आर की जगह लिखा 12 सेंटीमीटर, 120 थीटा दे रखा 360, तो 120 में 360 थ्री टाइम्स, थ्री गया फोर टाइम्स, तो ये ऊपर क्या बचा 176 अपॉन सेवन। क्लियर। अब वो क्या कह रहा है, इस शंकु का हमें आयतन निकालना है। तो अब देखो ये क्या है, ये जो L है वो किसके बराबर होगा, इस टू पाई आर के बराबर होगा। किसके बराबर होगा, टू पाई आर के बराबर। तो देखो ये L किसके बराबर होगा, जब हम इसको मोड़ेंगे, इसको फोल्ड करेंगे, अभी मैंने आपको एक कंसेप्ट बताया था, ये जो लेंथ है, ये जो चाप की लंबाई है किसके बराबर होगी, इसको मोड़ने पर इस टू पाई आर के बराबर, वृत्त की परिधि के बराबर। तो L क्या है, त्रिज्यखंड की लंबाई की परिधि के बराबर होगी, ठीक है। तो L कितना है, one seventy six upon seven, two into twenty two upon seven into R, R हमें निकालना है। One seventy six upon seven, ऊपर सेवन जाएगा, नीचे क्या आएगा टू इंटू ट्वेंटी टू, ये सेवन से सेवन कैंसिल, ये एट टाइम्स गया और ये फोर, तो आर कितना आया फोर सेंटीमीटर। क्लियर। तो शंकु की त्रिज्या कितनी आई अपने पास, फोर सेंटीमीटर। ऊंचाई कितनी होगी, ऊंचाई तो वही होगी ये वाली, ऊंचाई हमें निकालना पड़ेगा। अच्छा ये जो त्रिज्या है वो किसके बराबर होगी, इस तिर्यक ऊंचाई के बराबर होगी, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या निकालेंगे, अब हम यहाँ पे h निकालेंगे। तिर्यक ऊंचाई L किसके बराबर होता है, h square plus R square के बराबर। तो एच स्क्वायर किसके बराबर होगा, L square minus R square, under root L square minus R square. L की जगह हमने लिखा ट्वेल्व का स्क्वायर माइनस आर कितना है, फोर का square. One forty four minus sixteen कितना होता है, वन ट्वेंटी एट। ओके, यहाँ पे क्या आएगा, इसको हम सॉल्व करेंगे तो एट अंडर रूट टू आएगा। एच कितना आया, एट अंडर रूट टू। अब क्या निकालना मैं, शंकु का आयतन कितना होगा? One by three pi r square h. One by three pi कितना है? बाईस बट्टा सात, आर कितना है? आर अपने पास है फोर, तो four into four into h कितना होगा? एट रूट टू। अब हम इसको सॉल्व करेंगे। अब देखो ऊपर कितना है? ट्वेंटी टू इंटू चार इंटू चार सोलह, और एट इंटू रूट टू कितना होता है? One point four one four, right. नीचे क्या होगा? थ्री इंटू सेवन। अब हमें क्या करना है, इनको मल्टीप्लाई करना है, फिर इससे गुणा करना है। क्लियर? तो देखो बाईस इंटू सोलह कितना होता है, हम यहाँ पे करते हैं सोलह इंटू दो बत्तीस, बत्तीस और तीन पैंतीस, तीन सौ बावन। और तीन सौ बावन को जब हम अब इसको वन पॉइंट फोर वन को एट से करते हैं तो आठ इंटू चार कितना होता है? रूट टू की value one point four one four होती है, तो आठ इंटू चार बत्तीस, ग्यारह, ग्यारह पॉइंट थ्री वन टू ये आया। ठीक है, अब थ्री फिफ्टी टू को थ्री फिफ्टी टू को हम करेंगे eleven point three one two को जब हम seventy one, twenty, seventy one, sorry, twenty one से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? One eighty nine point something value आएगी। ये किसके बराबर होगा? घन सेंटीमीटर के बराबर। Okay, clear, thank you.
Subscribe करें हमारा Apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes Edutech, subscribe now.